बंदे मातरा मित्रो भारात मातागी जै सोल्जर अस्टेंडिंग अन्द बॉर्डर और आप यहां बैटके वीडियो देख रहे हो चलो देख ही रहे हो तो वेलकाम वेलकाम चू अनधर एडिशन ओफ देश भक्त 2014 से यानि जब से नहरू जी के चुंगल से देश को आजादी मिली है तब से नैशनलिजम को ज़स्बा है ना देश भर में च्छाया हुआ है हमारे भीतर ना देश के लिए कुछ कर गुजरने की जो फीलिंग होती है ना वो लगतार बढ़ती होती है आपको भी आ रही है ना यह फीलिंग नहीं आ रही है तो जाओ पाकिस्तान एक्चली टीवी से लेकर ट्विटर तक और रिपबलिक से लेकर दंगल एंट डियने तक हमें लगतार ये बात फीड की जा रही है कि निशन नीड्स अस सरकारी फोर्सिस सब यही चाहते हैं कि हम इकनोविक कल्चरल स्पिरिच्वल वॉर्यर्ज बने हमारे अपने देश के लिए अपनी पेट्रियॉटिक ड्यूटीज हम पूरी करें बॉर्डर पे नहीं तो कम से कम या बाजार पे जाके तो करी सकते हैं ना यह अंडर्वियर है जैंट्स के लिए आप जह है इसको फिल करके देखिए बाइद देखो जैसे समोसे में आलू होना चाहिए टूथपेस्ट में नमक होना चाहिए ठीक वैसे ही आपके हर खरीद में देश भक्ती की भरपूर मात्रा होनी चाहिए समझे के समझे नहीं मनें आपके खाने में देश भक्ती गर से दूर रहकर जो आप हमारे घरों की इफाज़त करते हैं उसके लिए मैं आप लोगों को सल्यूट करता हूँ और अब राजीव भाटिया आप लोगों के लिए खाना बनाएगा फॉर्चुन ओइल घर का खाना घर का खाना होता है आपके गाड़ी में देश भक्ती भाई हमारा तो खेयर है जो देश की जूटी पे जा रहा हो उसकी जूटी सबसे पहले कर और आखिर उनकी सैंटों न जिसे देश का हर कौना जुड़ा है और हम भी देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं कचारिया हाला कि ऐसा सिर्फ इंडिया में नहीं हो रहा है पूरी दुनिया में सिटिजन्स को नैशनलिस्ट सोलजर्स बनाने की पूरी पूरी कैम्पेइन चल रही है वो बात अलग है कि MNC जो USA में अमेरिका फस्ट कहता है वो ही यहां आके जय भारत कहता है यानि नैशनलिस्म अपने आप में एक पूरा मार्केट है और इस मार्केट पे वो ही टिकेगा वो ही नंबर वन होगा जो होगा टोटल देसी जो होगा टोटल संसकारी और थोड़ा सा प्रो सरकारी होने में भी बहुत फाइदा होता है जब देश भक्ती का कवच किसी ने पहन लिया तो कोई विदेशी कमपनी खेर नहीं है आई ने सकती है चैलेंजी नहीं कर सकती है याद है न डी मोनेटाइजेशन याद है न वो जो सोल्जर्स हैं जो बरफ में लड़ाई कर रहे हैं आपके लिए और आप क्या कर रहे हो य जन्त कान्ती तो खरीद लेते तो थोड़ा तो नेश्टलिस्ट बन जाते है और आप दोनों एटीम के लाइन में खड़े नहीं हो सकते दिल हिल जाता है न हाँ सोल्जर्स का नाम सुनके लेकिन सिर्फ पॉलिटिशन या बाबा ही नहीं मार्केट भी ये आपकी दिल की जी जान से लगे रहते हैं हमारी बाइक चलाओ और नेश्टिफिकेट ले जाओ वाह अब सोचने की बात ये है कि ये बाइक आई थी 2016 में मनें दो साल में काफी सारी बाइक लाखों में बिकी भी हुई है अभी भी बिक रही है अब ये मोटर साइकल चलाते चलाते अगर किसी ने सवाल किया देश के निताओं को तो वो नेशनलिस्ट होगा या एंटी नेशनल होगा सोचने वाली बात है लेकिन ये सारे सवाल बड़े सब्जेक्टिव होते हैं अब देखिए न, जीन्स को वेस्टन आउटफिट बताने वाले बाबा कि आज कट एंड रगट जीन्स एकदम 24 करेट गोल्ड संसकारी बन चुकी है जी हाँ, उचसे जातों संसकारी जीन्स है नहीं आजकल जितना भी फटा हो, और संसकारी वा, तुम जीन्स बनाओ, तो इंडिया पे वार हम जीन्स बनाए, हैं, तो फुल भारतियों संसकार बेटा, हैं, हैं फटके तो बहुत सारी चीज बराबर हो रही है लेकिन ये मत समझें कि बाबा के कपड़े पहने से ही देश भक्ती का पूरा सकून मिलेगा नहीं, नहीं, इसमें और भी एडिशनल है, इसमें मिलाया गया है आयोरवेद की शक्ती, कपड़ों में, हां, देख लो भाई इसमें चंदन की खुश्बू आई है लेकिन राष्ट्रवाद के समुद्र में अभी जो हाई टाइड चल रहा है न, वो अभी कभी घटने वाला नहीं है आज कल मार्केट को लीडर्स की, और आपके दिल की कनेक्शन का जंक्शन बॉक्स मिल गया है लेकिन एक बात याद रखिए, थोड़ा होशया रही है, देश भक्ती की ये जो एडिशनल सर्चाज लगती है, वो मत भूलिएगा फ्यूल पे डेवलप्मेंट सेस लगेगा आपको, स्वच भारत सेस लगेगा आपको, आपकी जेब कटाई सेस लगेगा आपको, ये सब लगेगा, ये सब देते देते हम तो समझ गए हैं आप भी समझदार बन सकते हैं, देश भग्द बन सकते हैं, सवाल उठा सकते हैं, वरना अंद भग्ती के काल में आप भी मज़े उठाइए, हैं, और ईश्वर आपकी अकाउंट और उस अकाउंट में अमाउंट दोनों की रक्षा करें, हरियोम, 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 हरि अरे यार वो तो thumbnail लिखके आपका comment section खुला था तभी लिख देते हैं पूरी देखने की का जुरूत थी लेकिन अगर पूरा episode देखा है हमारे यहां देशभक्त का तो अगर कुछ comments वगरा हैं तो वो भी लिख सकते हैं भडास के लिए तो 24 गंटे हम आजी रही हैं Twitter, WhatsApp, Facebook, कुछ भी हैं हम तो आजी रही हैं लेकिन अगर इस देशभक्त को कुछ support करना है इस channel को आगे बढ़ाना है तो जरूर contribute भी करिए patreon.com slash akashbanerji नीचे link दिया हुआ है वहाँ जाईए और हमारी छोटी सी देशभक्त की टोली को जोइन करिए जिससे हम और बाते करेंगे हम और contribution करेंगे और हम और collaboration से और भी episodes लाएंगे आपके लिए Anyways, more episodes coming up on the देशभक्त